दुनिया भर में लोग काफ़ी सालों से Non-Stick cookware का यूज़ कर रहे हैं और आज इनका यूज़ बहुत ही एक्सटेंसिवली हो रहा है वर्ल्ड ओवर, चाहे वो हाउस होल्ड्स हों, चाहे कमर्शियल सेटअप्स हों, होटल्स हो, रेस्टोरेंट्स हो, और ऐसी बहुत सारी जगहों पे Non-Stick cookware या जो उसमें मटेरियल यूज़ होता है उसका यूज़ लोग कर रहे हैं। अब ट्रेडिशनली इन सब्सटेंसेस का कभी भी यूज़ नहीं हुआ है, लेकिन आज की डेट में काफ़ी लोग जो अपने ट्रेडिशनल या जो ओल्ड मेटल्स थे, जो यूटेंसिल्स की तरह उन्हें यूज़ किया जाता था कुकवेयर्स, उनको रिप्लेस कर चुके हैं Non-Stick cookware से। ऑफकोर्स इसके पीछे कुछ रीजंस हैं, कुछ बेनिफिट्स हैं जिसकी वजह से ये होता है, अ, लेकिन इसके पीछे मैक्सिमम जो ज़बरदस्त मार्केटिंग है वो इन्वॉल्व है। ये ट्रेंड थोड़ा सा कुछ सालों में रिवर्स हो रहा है, इसलिए ये क्वेश्चन मेरे पास बार बार आया कि क्या सर Non-Stick पैंस को एक्सटेंसिवली यूज़ करना ठीक है, क्या हमें उन्हें अपने ट्रेडिशनल cookware से या मेटल से रिप्लेस करना चाहिए? तो आज मैं प्रॉपर रिसर्च स्टडी के साथ आपको बताऊंगा कि एग्जैक्टली ये कितना ट्रू है और कितना फॉल्स है, ठीक है, और आ, क्यों एग्जैक्टली जो है एक्चुअली में जो रिवर्सिंग ट्रेंड स्टार्ट हुआ है ये अच्छा ट्रेंड है। जो Non-Stick की जो हिस्ट्री है वो स्टार्ट हुई आ, एक सब्सटेंस जिसे हम कहते हैं PTFE, जिसका फुल फॉर्म है पॉलीटेट्राफ्लोरोइथाइलीन, जो 1938 में डिस्कवर हुआ था, जिसे हम टेफ्लॉन भी कहते हैं। यूएस के एक रिसर्चर थे जिनका नाम था डॉक्टर रॉय प्लंकेट। वो कुछ रेफ्रिजरेशन और उसकी गैसेस वगैरह के ऊपर काम कर रहे थे। तो रात को उन्होंने देखा कि जब उन्होंने एक ऐसा सब्सटेंस था जिसे उन्होंने ओवरनाइट छोड़ दिया और सुबह जब वो वापस आए तो उन्होंने देखा कि यही जो सब्सटेंस था एक सिलेंडर के अंदर था और वो अब जम चुका है और एक वैक्सी वाइट सॉलिड के फॉर्म में उसमें पड़ा हुआ है। लेकिन जो सरप्राइजिंग चीज उन्होंने डिस्कवर करी वो ये था कि जो सब्सटेंस फॉर्म हुआ था ये प्रैक्टिकली हर एक चीज से जो था रेजिस्टेंट था। कोई भी केमिकल या सॉल्वेंट जो था वो इससे रिएक्ट नहीं कर रहा था। जो इसका सरफेस था वो काफी ज्यादा स्लिपरी था, कोई भी सब्सटेंस इससे स्टिक नहीं हो रहा था, मॉइस्चर की वजह से इसमें कोई स्वेलिंग नहीं आ रही थी और सनलाइट को एक्सपोज करने के बावजूद ये जो सब्सटेंस था इसमें कोई भी डैमेज देखने को नहीं मिला। और तब स्टार्ट हुआ PTFE का कमर्शियल यूज, यानी टेफ्लॉन का कमर्शियल यूज। तब फर्दर जब रिफाइनमेंट करी गई तो देखा गया कि भाई ये जो PTFE या जो टेफ्लॉन मटेरियल है ये एक्चुअली में बहुत जबरदस्त प्रॉपर्टीज इसमें हैं, बहुत बेनिफिशियल प्रॉपर्टीज हैं, जिसकी वजह से इसका इंडस्ट्रियल यूज बहुत अच्छा हो सकता है। इसकी non toxic, non flammable, non stick, non adhesive, non water absorbent, very high thermal stability और ऐसी बहुत सारी मल्टीपल प्रॉपर्टीज थी जिनकी वजह से जो PTFE या टेफ्लॉन था इसका वर्ल्ड ओवर यूज एक्सटेंसिवली शुरू हुआ। ऑफ कोर्स जैसे जैसे इसके पॉजिटिव पॉइंट्स सामने आए वैसे वैसे काफी सारे इसके नेगेटिव पॉइंट्स भी सामने आए, लेकिन उसकी वजह से आ, आ, कोई ऐसी मेजर ड्रॉबैक इसमें नजर नहीं आया, क्योंकि उन सारे पॉइंट्स को जो था वो ओवरकम कर लिया गया, स्पेशली जब इस PTFE में बाकी कुछ केमिकल्स या सॉल्वेंट्स को ऐड करा गया और जो उसके पॉलीमर्स थे वो बनाए गए। लेकिन इसका जो सबसे एक्सटेंसिव यूज था वो शुरू हुआ कुकिंग में और कुकवेयर्स बनाने में। वो इसलिए शुरू हुआ क्योंकि जो सिंपल बेनिफिट इसका देखा गया कि जो फूड था वो इससे स्टिक नहीं हो रहा था। कोई भी अगर आप ट्रेडिशनल जो यूटेंसिल्स या मेटल्स यूज़ करेंगे उसके बहुत बेनिफिट्स होते हैं, लेकिन उसमें कुछ ड्रॉबैक्स ये होते हैं कि खाना उसमें चिपक जाता है, जिसकी वजह से उसकी क्लीनिंग प्रोसेस जो है वो बहुत मुश्किल हो जाता है। ऑन द अदर हैंड एक तो क्लीनिंग मुश्किल हो जाती है, सेकंड ये प्रॉब्लम होता है कि उसमें आपको जो हाई हीट कुकिंग वगैरह होती है उसमें जो ऑयल वगैरह यूज़ होता है वो बहुत ज़्यादा होता है। और इस पर्टिकुलर यानी टेफ्लॉन में ये जो सारे ड्रॉबैक्स थे ये सारे के सारे रिमूव कर दिए गए। इसकी वजह से Non-Stick cookware में ये काफ़ी फेमस हो गया और इसकी जो नॉन रिएक्टिव प्रॉपर्टीज हैं इसी की वजह से ये इंडस्ट्रीज में भी बहुत एक्सटेंसिवली यूज होता है। फॉर एग्जांपल बहुत सारे कंटेनर्स या पाइप्स वगैरह में जब इसे कोट किया जाता है तो वो डैमेज नहीं होती हैं, उनमें जो सॉल्वेंट्स वगैरह पास होते हैं उससे वो रिएक्ट नहीं करती हैं, तो उससे उनकी जो लाइफ होती है वो बहुत बढ़ जाती है। काफ़ी सारी मशीन्स में जो सर्जिकल टूल्स होते हैं उनमें इसका बहुत एक्सटेंसिव यूज़ होता है और उसका एक रीज़न ये भी होता है कि जब सर्जिकल टूल्स को इससे कोट किया जाता है तो जो बैक्टीरिया होता है वो उन टूल से स्टिक नहीं होता है। तो ऑफकोर्स ही बात है कि इसकी वजह से जो बैक्टीरियल इन्फेक्शन के चांसेस है टूल्स के थ्रू वो कम हो जाते हैं। जो कंप्यूटर एप्लीकेशंस और एरोस्पेस वगैरह में जो वायरिंग यूज़ होती है उसमें जो पी टी एफ ई है उसका बहुत एक्सटेंसिव यूज़ होता है। इनफैक्ट काफ़ी सारे ऐसे सर्फेसेस जिन जिनको you know mosquito repellent बनाना है उसमें इसका बहुत यूज़ होता है, क्योंकि जब ये इसे कोट किया जाता है तो मस्कीटोज एक्चुअली इसके ऊपर बैठ नहीं पाते हैं, वो इससे स्लिप हो जाते हैं। लेकिन जो मेन कंट्रोवर्सी या ड्रॉबैक आता है जिसकी वजह से ये सारी प्रॉब्लम शुरू हो रही हैं, क्वेश्चंस आ रहे हैं कि क्या हमें ये Non-Stick cookware यूज़ करने चाहिए नहीं करने चाहिए, और जो रिवर्स ट्रेंड शुरू हुआ है वो ये है कि इसके अंदर कुछ ऐसी गैसेस प्रोड्यूस होती है जब इन्हें हीट किया जाता है जिन्हें कैंसर कॉजिंग कहा गया है और काफी सारी स्टडीज में ये प्रूव भी हुआ है। ये जो सब्सटेंसेस होते हैं, ये जो गैसेस होती है, जैसे भी आप इन्हें बोले, ये सारे सब्सटेंसेस जो होते हैं ये एक फैमिली के अंडर आते हैं जिन्हें हम कहते हैं P F A S, polyfluoro alkyl substances. और इसके under P F O A, P F O S, Gen X, ऐसे आप काफी सारे नाम सुनेंगे, सारी इसी फैमिली यानी पी एफ ए एस की फैमिली के अंडर के सब्सटेंसेस हैं जिन्हें कैंसर कॉजिंग कहा गया है। मैं आपको जो भी चीजें बता रहा हूं और जो भी इंफॉर्मेशन दे रहा हूं उन सारी की सारी स्टडीज के, उन सारे एविडेंसेस के जो लिंक हैं इसके नीचे डिस्क्रिप्शन में मेरा ब्लॉग है उसमें दिए हुए हैं, आप जाइए क्लिक करिए, मेरी वेबसाइट में मेरा ब्लॉग आपको मिलेगा और उसमें सारे के सारे और बहुत ज़्यादा और एक्सटेंसिव इंफॉर्मेशन है, आप जाकर उस ब्लॉग को स्टडी भी कर सकते हैं। यूएस ईपीए यानी यूएस एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एजेंसी के अकॉर्डिंग में ये जो पीएफएएस सब्सटेंसेस होते हैं इनका सबसे बड़ा ड्रॉबैक ये होता है कि ह्यूमन बॉडी में ब्रेकडाउन नहीं होते, तो धीरे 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 ये बॉडी में एक्यूमुलेट होने लग जाते हैं और जिसकी वजह से फिर इवेंचुअली हेल्थ प्रॉब्लम्स होती हैं। अब ऑफकोर्स की बात है, जब आप लोग Non-Stick cookware को इतने सालों से यूज़ कर रहे हैं एक्सटेंसिवली, ठीक है, विदाउट इवन वारिंग, क्योंकि जिस तरह से हम यूज़ करते हैं मैक्सिमम केसेस में तो उस तरह तो वैसे ही जो Non-Stick cookware हैं वो ख़राब हो चुके होते हैं, तो भी हम उन्हें यूज़ करे जा रहे होते हैं। तो उस केस में जो ये जब सब्सटेंसेस आपकी बॉडी में जाते हैं, आपकी फैमिली मेंबर्स की बॉडी में जाते हैं, तो ओवर द ईयर्स ये कलेक्ट होने शुरू हो जाते हैं, जिसकी वजह से फिर हेल्थ प्रॉब्लम शुरू होती है। और पी एफ एस के या फिर जो टेफ्लॉन मटीरियल है या जो Non-Stick मटीरियल है उसका यूज़ इतना एक्सटेंसिव शुरू हो चुका है कि, अ, मैक्सिमम जो एनवायरमेंटल, अ, एरियाज़ हैं, चाहे आप वाटर बॉडीज़ ले लीजिए, चाहे आप लैंडफिल्स ले लीजिए, कहीं पर भी आप वर्क स्पेस में हैं, आप कहीं पर भी हैं, इससे रिलेटेड मटेरियल्स बहुत एक्सटेंसिवली यूज होते हैं और एनवायरनमेंट को बहुत डैमेज करते हैं, क्योंकि ये सब्सटेंसेस ब्रेक डाउन नहीं होते। जब लैब में एनिमल्स को स्टडी करा गया है तो पी एफ ए एस फैमिली के जितने भी सब्सटेंसेस हैं उनको देखा गया है कि भाई ये सारे सब्सटेंसेस उन एनिमल्स के अंदर लिवर प्रॉब्लम्स, किडनी डैमेज या, अ, न्यूरोलॉजिकल डैमेज या रिप्रोडक्टिव या, अ, डेवलपमेंटल प्रॉब्लम्स जो है वो कॉज करते हैं। In fact cancer causing tumours की भी जो, अ, एक इंक्रीमेंट देखी गई है because of these particular, uh, substances in animals में। लेकिन जब ह्यूमंस पे स्टडी करा गया तो मल्टीपल पॉपुलेशंस में काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स निकल कर आई। ये जो सब्सटेंसेस होते हैं ये आपके थायराइड हार्मोन, अ, जो है उनको इफेक्ट करते हैं, उनकी डिस्ट्रप्शन में, अ, ये एक रोल प्ले करते हैं। ऑफकोर्स ये कैंसर कॉजिंग है, ये भी स्टडीज़ ने प्रूव करा है। उसके अलावा ये आपके लिपिड प्रोफाइल या कोलेस्ट्रॉल लेवल्स को भी अफेक्ट करते हैं, आपके इम्यून सिस्टम को भी अफेक्ट करते हैं। अगर इसको, अ, जो मदर्स वगैरह हैं वो ज़्यादा कंज्यूम कर रही हैं, उनकी बॉडी में कलेक्टिव हो रहा है, तो, अ, बेबीज़ को भी ये हार्म करते हैं। स्टडीज़ ने दिखाया है कि इंडस्ट्रीज़ की बेस्ट प्रैक्टिसेस के बावजूद ये जो पी एफ एस सब्सटेंसेस हैं इन्हें रिमूव नहीं करा जा सकता। और ये जो, जो सब्सटेंसेस हैं इनका जो इंटेक है ये सिर्फ आपके Non-Stick से नहीं आता है, मल्टीपल ऐसी चीज़ें हैं जिनके थ्रू इनका इंटेक हो सकता है। स्पेशली जब आप आउटसाइड फूड ले रहे हैं, जो कंटेनर्स वगैरह हैं जिनमें ये कोट्स होते हैं या कुछ स्प्रेज वगैरह हैं, पेंट्स वगैरह हैं जिसमें ये सब्सटेंसेस पाए जाते हैं, तो मल्टीपल ऐसी चीज़ें हैं जिससे ये आप सब्सटेंसेस आपकी बॉडी में एंटर करते हैं। और जैसे मैंने बताया कि नीचे ब्लॉग में मैंने सारी की सारी जो स्टडीज़ हैं उनको दिया हुआ है। अगर आप स्टडीज़ चेक करें तो there are multiple studies which have proven कि ये जो सब्सटेंसेस हैं ये ह्यूमंस में बहुत सारी प्रॉब्लम्स कॉज करते हैं। जैसे मैंने बताया थायराइड इश्यूज या बेबीज़ में लो बर्थ वेट या कैंसर कॉजिंग, अ, प्रॉब्लम या थायराइड हार्मोन डिस्ट्रप्शन या आपके किडनी और लिवर डैमेज, और ऐसी बहुत सारी प्रॉब्लम्स ह्यूमंस में भी देखी गई हैं। इसीलिए 2006 में जो यूनाइटेड स्टेट्स की एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एजेंसी है उसने गवर्नमेंट के साथ मिलकर ये, अ, अ, प्रोसेस निकाला कि जितने भी हमारे सब्सटेंसेस बनेंगे या जो भी हम, अ, चीज़ें बना रहे हैं उसमें जो पी एफ ए एस सब्सटेंसेस हैं उनका यूज़ नहीं करा जाएगा। और 2013 के बाद यूएस में जो पी एफ एस है वो यूज़ नहीं होता है। ऑफकोर्स जब वो बाहर से कोई चीज़ें इंपोर्ट करते हैं तो उसमें पी एफ एस आते हैं सब्सटेंसेस, लेकिन वहाँ पर ये चीज़ जो है वो नहीं यूज़ होती है। लेकिन आप यूएस में नहीं रह रहे हैं, आप इंडिया में रह रहे हैं, तो यहाँ पे ऐसी कोई भी मेजर रेगुलेशंस है नहीं। और वर्ल्ड ओवर अभी भी मैक्सिमम कंट्रीज में पी एफ एस पे कोई भी प्रोहिबिशन नहीं है। एक और प्रॉब्लम आता है जो इन टेफ्लॉन कोटेड, अ, cookware में आता है कि अगर इन्हें 300 डिग्री सेल्सियस से ऊपर हीट किया जाए तो इसमें से कुछ फ्यूम्स निकलते हैं, जिसकी वजह से एक sort of a fever develop होता है, जिसे हम मेटल फ्यूम फीवर कहते हैं। लेकिन इस फीवर को जब टेस्ट करा गया, इनको टेस्ट करा गया, तो ऐसी कोई मेजर प्रॉब्लम्स देखने को नहीं मिली हैं। ये बेनाइन होता है, कोई भी इफेक्ट्स भी होते हैं वो माइनर होते हैं। सो ये जो सारी प्रॉब्लम्स हैं ये एग्जिस्ट करती थी और अभी भी एग्जिस्ट करती हैं। अब ऑफकोर्स सी बात है, इसमें दो पाथ्स आते हैं। पहला पाथ तो ये है कि आप जो है अपने कुकवेयर्स को कंप्लीटली चेंज कर लीजिए। और मैं बताऊंगा ये वाला पाथ क्यों बेटर है और कैसे इसमें एंटर करना है। लेकिन दूसरा है कि suddenly not everybody can afford कि वो सडनली सारे यूटेंसिल्स को हटा के इस पाथ पे आ जाए। दूसरा पाथ ये है कि जो भी आप Non-Stick पैन यूज़ कर रहे हैं उसे किस तरह बेस्ट यूज़ किया जाए और धीरे धीरे पहले पाथ की तरफ आया जाए, क्योंकि जो कंपनीज होंगी वो कभी ये अ, अ, होने नहीं देंगी कि जो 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 टेफ्लॉन है या ऐसे कोटेड मटेरियल्स हैं, ठीक है, वो मार्केट से कंप्लीटली एलिमिनेट हो जाए, क्योंकि ये बिलियन डॉलर इंडस्ट्रीज होती हैं और कभी कंपनीज ऐसा होने नहीं देंगी। तो वो कोशिश करेंगी कि नए नए सब्सटेंसेस को लेकर आएँ, लेकिन at the end of the day जब तक लॉन्ग टर्म स्टडीज नहीं होती है, नए सब्सटेंसेस प्रूव नहीं होते। जो भी नए सब्सटेंसेस आए हैं उनमें ऐसी कोई भी सेफ्टी फैक्टर मेजरली देखा नहीं गया है। पी एफ ओ एस जो है उसके जितने भी सब्सटेंसेस हैं, उससे रिलेटेड सब्सटेंसेस हैं, वो सारे के सारे कहने को यूएस में और काफ़ी कंट्रीज में एलिमिनेट करे जा चुके हैं, लेकिन अ, अ, अभी भी जो रिस्क फैक्टर है वो बहुत हाई है, क्योंकि सिर्फ कई केसेस में उनके नाम चेंज किए जाते हैं और जो उसके इफेक्ट होते हैं वो लॉन्ग टर्म में वही आते हैं। क्योंकि जैसे मैंने बताया ये बहुत बड़ी इंडस्ट्री है, इसीलिए काफ़ी सारी कंपनीज जो हैं अब वो नए नए ऑल्टरनेटिव्स निकाल रही हैं। फॉर एग्जांपल इसका एक डिफरेंट एग्जांपल देता हूँ, जैसे आर्टिफिशियल स्वीटनर्स होते हैं। सबसे पहले आता है सैकरीन। सैकरीन में इतनी ज़्यादा कॉन्ट्रोवर्सीज हुई कि उसे हटा के एस्पार्टेम को लाया गया, और एस्पार्टेम में भी सिमिलर अमाउंट ऑफ जो कॉन्ट्रोवर्सीज हुई। दो एस्पार्टेम जैसा बिल्कुल थर्ड ग्रेड स्वीटनर आज भी मार्केट में ओपनली मिल रहा है और उस पर कोई ऐसी मेजर प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन इवेंचुअली काफ़ी सारी जो कंपनीज हैं वो एस्पार्टेम को धीरे धीरे रिप्लेस कर रही हैं और नेचुरल स्वीटनेस की तरफ, अ, जो है वो मूव कर रही हैं। क्योंकि जिन जिन प्रोडक्ट्स में इतनी कॉन्ट्रोवर्सीज आ जाती हैं फिर उनको मार्केट करना बहुत मुश्किल हो जाता है, लोगों को कन्विंस करना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो पहली चीज़ तो ये आती है कि अगर आप अपने Non-Stick पैन्स को यूज़ कर रहे हैं तो आपने क्या करना है। कुछ ऐसे पॉइंट्स मैं आपको बताने जा रहा हूं, अगर आप ये दिमाग में रखेंगे तो आप जो करंट Non-Stick पैन्स हैं उनको यूज़ कर रहे हैं वो थोड़ी और सेफली कर पाएंगे। सबसे पहला पॉइंट आता है कि जो आपके Non-Stick पैन होते हैं जब आप उन्हें हीट करते हैं उन्हें प्री हीट मत करिए, यानी खाली यूटेंसिल्स को कभी हीट मत करिए, क्योंकि खाली यूटेंसिल का टेम्परेचर है वो बहुत जल्दी राइज होता है, उससे वो बहुत एक्सेसिव कई बार हीट हो सकते हैं, जिसकी वजह से जो फ्यूम्स और गैसेज हैं या सब्सटेंसेज हैं वो ज़्यादा रिलीज हो सकते हैं। इसलिए जो, अ, जो आपका पैन है उसके अंदर कोई भी ऑयल या पानी हमेशा डालिए, तभी उसे हीट करिए। एक कॉमन एडवाइस वर्ल्ड ओवर जो सुनने को मिली है, अगर आप उसको पढ़ेंगे इंटरनेट पे भी ये एडवाइस बहुत कॉमन है कि कोई भी Non-Stick पैन को आप एक्सेसिव हीट मत करिए, ओवर हीट मत करिए, इनको आप लो हीट कुकिंग के लिए यूज़ करिए। लेकिन प्रॉब्लम यह है कि जित-, जितनी भी एडवाइजेज हैं ये सारी की सारी एडवाइजेज वेस्टर्न कंट्रीज से आ रही हैं। इंडिया में जो मैक्सिमम खाना बनता है वो हाई हीट कुकिंग पे बनता है, और ये जो पैन है जब आप इन्हें हाई हीट पे, अ, यूज़ करते हैं तो फिर ये काफ़ी डैमेजिंग हो सकते हैं। एक और बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि जब भी आप इन कुकवेयर्स में कोई यूटेंसिल यूज़ करें, यानी जैसे आप करछी वगैरह या चम्मच यूज़ करते हैं, तो वो किसी मेटल का मत करिए। वो जनरली वुड वगैरह के जो, जो आजकल आते हैं, अ, अ, you know utensils खाने को स्टर करने के लिए, आप वो वाले यूटेंसिल्स यूज़ करिए। उससे क्या होता है, उससे जो ये जो सरफेस होता है इसका वो स्क्रैच नहीं होता। जब ये सरफेस स्क्रैच होता है तो ये बहुत डेंजरस हो जाता है, क्योंकि वो मेन जो सरफेस है, जो उसका जो स्क्रैच हो रहा है वही जो है उसमें पी एफ एस सब्सटेंसेस और वही आपके खाने में डायरेक्ट जा रहे हैं, तो वो बहुत डेंजरस है। और इसीलिए जब आप उसको वॉश भी करते हैं तो भी उसको एक जेंटल वॉश करिए, क्योंकि काफ़ी सारे स्क्रब्स जो होते हैं बहुत हार्ड होते हैं। जब आप उनसे वॉश करते हैं कुकवेयर्स को तो वो सारे के सारे करोड़ होने शुरू हो जाते हैं, यानी वो जो, जो मटेरियल होता है उसके ऊपर धीरे धीरे वो टेफ्लॉन मटेरियल जो होता है, Non-Stick मटेरियल है, वो निकलने लग जाता है। अगर आपके पास ऐसे कुकवेयर्स हैं जिसमें ये प्रॉब्लम है या हो रही है तो प्लीज़ उन कुकवेयर्स को एटलीस्ट रिप्लेस कर दीजिए, because they have now become dangerous. अब वो डेंजरस हो चुके हैं। जब भी आप ऐसे यूटेंसिल्स को अगर खरीद रहे हैं, जो अब मैं अब तो रिकमेंड नहीं करूंगा खरीदने के लिए, क्योंकि बहुत अच्छी अच्छी ऑप्शंस आ गई हैं जिसको हम अगले वीडियो में भी देखेंगे कि क्या बेस्ट ऑप्शंस हैं अगर आप इनकी जगह यूज़ करना चाहते हैं। अगर आप फिर भी ये ले रहे हैं तो मेक श्योर कि उसमें पी एफ ए एस या पी एफ ओ ए या P F O S, you know ये सारे फ्री उसके पीछे लिखा हो। इंडिया में थोड़ा सा मुश्किल है कि ऐसे सब्सटेंसेस मिले, लेकिन फिर भी आप चेक करिए कि अगर हाई क्वालिटी यूटेंसिल्स अगर आपको ऑफर कर रहे हैं कि वो पी एफ एस फ्री है। अब अगर हम इन सारे पॉइंट्स को थोड़ा सा कंक्लूड करें तो आप एक चीज़ नोट करेंगे कि ये थोड़ा सा मुश्किल है डाइजेस्ट करना कि हम इतनी सारी कंट्रोवर्सीज और इतनी स्टडीज़ जो इसके एंटी प्रूव कर रही हैं, उसके अलावा जिस तरह की प्रॉब्लम्स कुकिंग में आ रही हैं, स्क्रैचिंग में आ रही हैं, यूटेंसिल्स में आ रही हैं, वो सारी प्रॉब्लम को देखते हुए it is very difficult to say, या मैं तो नहीं एडवाइस करूंगा कि ये वाले जो कुकवेयर्स हैं इनको आप कंटिन्यूसली यूज़ करिए। और मार्केट में ऑलरेडी इनकी बहुत अमेजिंग जो हैं ऑल्टरनेटिव्स आने शुरू हो चुके हैं, जो हम अब हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। फाइनेंशियली बहुत मुश्किल है कि किसी भी फैमिली के लिए, मैक्सिमम फैमिलीज के लिए इंडिया में सडनली अपने सारे कुकवेयर्स को हटा के किसी और जो है मेटल पे शिफ्ट कर जाना, लेकिन धीरे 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 स्टेप बाय स्टेप हम ये काम कर सकते हैं कि हम कुछ महीनों में एक, you know, जैसे हमने रोटी बनानी उसके लिए तवा हमने डिफरेंट खरीद लिया किसी मेटल का, मैं बताऊंगा कौन से मेटल्स हैं अगले वीडियो में, या फिर हमने जो Non-Stick पैन्स हैं उसकी जगह कोई डिफरेंट मेटल के या किसी और चीज़ के पैन्स खरीदे, तो ये हम धीरे धीरे रिप्लेस कर सकते हैं। अब इसकी नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगा कि कौन से बेस्ट ऐसे यूटेंसिल्स हैं जिन्हें आप यूज़ कर सकते हैं कुकिंग के लिए, जो आपकी बॉडी के लिए एक्चुअली बहुत अच्छे हैं, हेल्थ के लिए बहुत बेनिफिशियल है और ट्रेडिशनली बहुत सालों से यूज़ भी हो रहे हैं। तब तक जो मैंने अभी गाइडलाइंस बताई हैं आपको, अगर आप Non-Stick यूज़ कर रहे हैं तो आप वो गाइडलाइन ज़रूर फॉलो करिए। और ऐसी बहुत सारी अमेजिंग वीडियोज़ के लिए देखते रहिए we are Stupid.